तो बेटा क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें ये एक टेबल दिया हुआ है। इस टेबल को ये जो डाटा दिया हुआ है इसको क्या करना है, draw a histogram to represent the data. इस डाटा को एक हिस्टोग्राम के ऊपर रिप्रेजेंट करना है। हिस्टोग्राम क्या होता है बेटा, इसको हिस्टोग्राम जो है हमने ऐसा करके एक टेबल बना लेना है, ठीक है ना, जैसा ग्राफ पेपर पे एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस बना लेने हैं। तो फिर इसके ऊपर ये डाटा प्रेजेंट करना है। तो आइए आप इसको देखते हैं कि ये कैसे प्रेजेंट करते हैं। तो इसमें एक ये एक्स की वैल्यूज़ हैं और दूसरी फ्रिक्वेंसीज़ की वैल्यू हैं। तो हम इसका जो वाई एक्सिस है इसके ऊपर फ्रिक्वेंसीज़ के जो हैं वो पॉइंट लगा लेते हैं। फ्रिक्वेंसी हमारी जो मैक्सिमम ना नाइन तक है, तो हमने इसमें इतना हमने इसमें डिस्टेंस रखना है, गैप रखना है कि जो हमारा ये नाइन तक इसके ऊपर पूरा आ जाए, ना इतने छोटे इसमें गैप हो ना ही ज़्यादा हो। जैसे ये वन है तो आप चाहे स्केल के साथ आप इसको ना इसके बराबर निशान लगा सकते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। हमारी फ्रिक्वेंसी क्योंकि नाइन तक ही है तो फिर भी ये मैंने निशान एक आधा मारना ज़्यादा ही होना चाहिए, वैसे ही नहीं भी लगाएंगे तो कोई ज़रूरी नहीं है। ये टेन हो गया। अब इस तरह जो एक्स की वैल्यूज़ हैं वो हम इस साइड पे लिख लेते हैं। एक्स की वैल्यू क्या है हमारी, एक्स की वैल्यू पहले ज़ीरो है, वन टू फाइव तक है। तो ज़ीरो कहाँ तक है, ज़ीरो है फोर, ज़ीरो की फ्रिक्वेंसी क्या है फोर। तो अब जो ज़ीरो यहाँ से हमने स्टार्ट करना है ये फोर तक, इसका ये जो बार है ना, बार कह लें या इसको आप कह सकते हैं कि ये एक ब्लॉक्स है, ये ज़ीरो का है। ज़ीरो का जो ब्लॉक इस, इसकी क्योंकि फ्रिक्वेंसी फोर है, इस ब्लॉक को हमने फोर तक ऊपर लेके जाना है, फोर तक, ठीक हो गया। अब इसी तरह जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखें जो वन है, वन का ब्लॉक को सिक्स तक लेके जाना है क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी सिक्स है। उसको इसके साथ आपने अटैच ही रखना है, इसके साथ इसका जो सेंटर वाली होती है ना, ये जो लाइन ये कॉमन होती है, सिक्स ये है, ऐसे करके ये इक्वली इसकी चौड़ाई होनी चाहिए। और वन का ब्लॉक हो गया सिक्स तक, ये फोर तक है और ये सिक्स हो गया। अब इसके बाद टू है, टू की वैल्यू नाइन तक है। अब वन के बाद वन के बाद ये टू आएगा, इसको हमने नाइन तक लेके जाना है, नाइन यहाँ तक है। ये वाली सेंटर वाली लाइन क्योंकि इसकी कॉमन होनी है, देखें ऐसे करके, ठीक हो गया। इसके साथ टू लिख लेंगे। अब इस तरह थ्री है, थ्री का जो है ना फ्रीक्वेंसी फाइव है, तो थ्री का जो बार है, जो इसका ब्लॉक है वो हम फाइव तक लेके जाएंगे, फाइव ये है, ये थ्री का हो गया, नीचे से रेस कर लेना है। अब इसी तरह फोर है, फोर का फोर तक ही है, फोर ये है, ठीक है, ये फोर का ब्लॉक फोर तक हो गया। इस तरह फाइव है, फाइव का फ्रीक्वेंसी टू है, तो इसी तरह जो है फाइव का जो ब्लॉक है वो टू तक लेके जाएंगे। इसको स्ट्रिप्स भी कहते हैं, ब्लॉक कहते हैं, कुछ ना कहो तो पट्टियाँ कह लो यार। तो ये इसकी वैल्यू चाहे ऊपर आप लिख भी लें, ये नाइन है, ये फाइव है, ये फोर है और ये टू है। तो ये बेटा इसका हिस्टोग्राम कंप्लीट हो चुका है। तो बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव में ये एक हिस्टोग्राम दिया हुआ है। हिस्टोग्राम में इस एंड पे ये नंबर ऑफ हाउसेज हैं, ये हाउसेज की तादाद है जो ऊपर लिखी हुई है। तो ये मंथली रेंट है इन थाउजेंड रुपीज़। तो जिस तरह ये इन्होंने एक रेंज दी हुई है, इस रेंज में जो जाके है वो, वो फाइव हाउसेज जो, जो है उनका रेंट इस रेंज में आता है, जो फिफ्टीन से जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक है वो फोर्टीन हाउसेज का है। इस तरह से इसके बारे में कुछ क्वेश्चंस उन्होंने नेक्स्ट पेज पे दिए हुए हैं, ये वाले, क्योंकि बुक आपके सामने होगी तो मैं ये बार बार ये इस पेज पे नहीं लेके आऊँगा, तो आप लोगों ने इसको, इसी को अपनी बुक पे सामने खोल के रखना है। मैंने इनके आंसर लिखते जाना है। जिसका पहला क्वेश्चन है, what is the total number of houses, houses की टोटल तादाद क्या है। तो total number of houses find करने के लिए ये हाउसेज की तादाद है, हाउस के सामने ही लिखा हुआ है ना, ये फाइव है, ये फोर्टीन है, इन सारों को हमने प्लस कर लेना है। तो इनको जब हम प्लस करेंगे ना, तो इस तरह करके इन सारे नंबर्स को प्लस करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा सिक्सटी। इन टोटल जो हाउसेज हैं वो सिक्सटी हाउसेज हैं। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the number of houses whose rent is between thirty thousand to forty thousand. Thirty thousand to forty thousand के बिटवीन जितने घरों का रेंट है उन घरों की तादाद बतानी है, नंबर ऑफ हाउसेज जिनका थर्टी से फोर्टी थाउजेंड के बिटवीन रेंट है। तो अब देखें बेटा थर्टी से लेके फोर्टी तक ये इसके ऊपर आ जाए, इनके बिटवीन क्या है उन्होंने, तो इस थर्टी और फोर्टी के बिटवीन दो नंबर ही आ रहे हैं, ट्वेल्व और एट, यानी कि ये बारह जो हाउस हैं वो ये हैं और जो आठ हैं ये ये हैं। तो टोटल ये कितने हो जाएंगे, टोटल हो जाएंगे twelve plus eight equal to twenty. Twenty houses हैं जिनका रेंट थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड के बिटवीन है।
थर्ड पार्ट है what percent of houses have rent between ten thousand to thirty thousand. Ten thousand से लेकर थर्टी थाउजेंड जो है इनके दरमियान में जो हाउसेज हैं वो वो टोटल घरों के कितने परसेंट बनता है, इसका हमने परसेंट फाइंड करना है। परसेंट किसके साथ, विद टोटल हाउसेज। तो अब देखिए बेटा टेन से लेके थर्टी तक जो है ना वो तीन वैल्यू आ रही हैं, फाइव, ये फोर्टीन और सिक्सटीन। इन तीनों को प्लस करेंगे हम, तो जब इन तीनों को हमने प्लस किया तो ये थर्टी और फाइव थर्टी फाइव। तो थर्टी फाइव हाउसेज ऐसे हैं जो कि जो इस रेंज के बिटवीन में है, टेन टेन थाउजेंड से लेके थर्टी थाउजेंड तक। अब हमने ये इसका आंसर नहीं है, हमने इसका आंसर फाइंड करना परसेंटेज में। तो जब परसेंटेज फाइंड करेंगे तो नीचे टोटल जो है हाउसेज की तादाद आएगी, टोटल नंबर ऑफ हाउसेज वो है सिक्सटी। तो परसेंटेज निकालने के लिए मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, हंड्रेड हो गया। अब इनको हम सॉल्व कर लेते हैं। ज़ीरो के साथ ज़ीरो क्या हो गया, अल्लाह को प्यारा हो गया, ठीक है। अब थ्री थर्टी फाइव को टेन से मल्टीप्लाई किया तो थ्री फिफ्टी ओवर सिक्स। अब थ्री फिफ्टी को सिक्स से हम डिवाइड कर लेंगे, तो इसको बेटा डिवाइड किया तो ये इसका आंसर आ गया fifty eight point three three percent. आगे भी है लेकिन आप इसको इतना लिख दें तो काफ़ी है। तो लास्ट पार्ट है कि in which group the greatest number of houses lie, कि किस ग्रुप के अंदर सबसे ज़्यादा हाउसेज हैं। हमें ऊपर नंबरों से अंदाज़ा हो रहा है कि सबसे ज़्यादा हाउस इस वाले ग्रुप में है। तो ये कौन सा है, ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी तक। इसका आंसर हम ऐसे लिख देंगे ट्वेंटी फाइव टू थर्टी, इस ग्रुप में सबसे ज़्यादा हाउसेज हैं। ये बेटा इसका आंसर है। तो बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसमें ये एक ग्रुप दिया हुआ है, इसमें डाटा दिया हुआ है, ये ग्रुप डाटा है, इसको भी हिस्टोग्राम पे रिप्रेजेंट करना है। इसमें जो फ्रीक्वेंसीज होती है ये हमारी वाई एक्सिस पे आ जाती हैं और जो ग्रुप्स होते हैं ना ये एक्स एक्सिस के ऊपर आते हैं। तो आइए पहले हम इसका इसको इसका ग्राफ बनाते हैं। तो जब भी हिस्सा जब भी हिस्टोग्राम ड्रा करना होता है उसमें जो ये क्लासेस दी होती है ना, जो ग्रुप्स दिए होते हैं, इसमें होता है कि जो पहला ग्रुप होता है उसकी वैल्यू जैसे ये ट्वेंटी फोर है और अगले की पहली वैल्यू, ये हमेशा सेम होनी चाहिए। जिस तरह आप देख रहे हैं ना कि ये वाला ये है, ये ज़ीरो से फाइव, फिर फाइव से फिफ्टीन, फिर फिफ्टीन से थर्टी, यानी कि पहले ग्रुप की लास्ट वाली जो होती है उसकी जो अपर लिमिट होती है वो, और दूसरे की जो लोअर लिमिट होती है, जो लोअर क्लास बाउंड्रीज होती है वो, ये दोनों सेम होनी चाहिए। तो अगर सेम नहीं होगी तो हमने उनको सेम कर लेना है। तो मैंने ये एक टेबल के ऊपर इनको ड्रा किया, तो आपको ये बताने की कोशिश करता हूँ कि जैसे देखें, इसका तरीकाकार ये होता है कि अगर ये सेम ना हो तो इसका ये होता है कि जो इसमें जो लोअर क्लास होती है ना, इसमें से ये जो लोअर लिमिट होती है, पहली वाली को लोअर लिमिट कहते हैं, बाद वाली को अपर लिमिट्स कहते हैं। ठीक है, ये सारी इस ग्रुप की ये लोअर लिमिट है, इसकी इसकी ये लोअर है, और जो बाद वाली होती है ये अपर लिमिट्स होती हैं। तो जो लोअर लिमिट होती है इसमें से पॉइंट फाइव हमने माइनस कर लेना होता है, और जो अपर लिमिट होती है उसमें पॉइंट फाइव प्लस कर लेना होता है। अब फिर देखें पहली वालों में से सब में से हमने पॉइंट फाइव माइनस करना होता है। तो देखें ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव, इसमें देख लें, इसमें ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, और इसमें ये पॉइंट फाइव कम कर रहा हूँ पहले वालों में से फाइव, और ये थर्टी नाइन पॉइंट फाइव, और ये हो जाएगा फोर्टी फोर पॉइंट फाइव। तो ये मैंने आपको समझाने के लिए एक दफ़ा इकट्ठे कर लिए, वरना हम इसको डायरेक्ट भी ऐसे करते जाएंगे। और बाद वाले में क्या करना होता है, पॉइंट फाइव प्लस करना होता है। इसमें थर्टी फोर पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा थर्टी नाइन पॉइंट फाइव, और ये फोर्टी फोर पॉइंट फाइव, और ये फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव। अब देखें बेटा, अब पहला जो ग्रुप है, अब ये जो पॉइंट फाइव प्लस माइनस करने से ना, इसको अब क्लास बाउंड्रीज बोलते हैं। पहले वाली होती है लोअर बाउंड्री और बाद वाली अपर बाउंड्रीज। अब देखें पहले ग्रुप की जो अपर बाउंड्री और नेक्स्ट जो ग्रुप है उसकी लोअर बाउंड्री आपस में ये सेम होती हैं। देखिए अगर आप इस ग्रुप को, ये दोनों सेम है, ये आपस में सेम है, ये आपस में सेम है, ये आपस में एक जैसे हैं, ये एक जैसे होने चाहिए हिस्टोग्राम में। तो ये बन गई है। तो अब हमको इसके मुताबिक अब हम इसका हिस्टोग्राम ड्रा कर लेते हैं। पहला ग्रुप हमारा जो है ना वो है नाइनटीन पॉइंट फाइव से लेकर ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव तक के टोटल कितने हमारे ग्रुप हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः ग्रुप्स हैं। तो बेटा इसमें जो पहला ये ग्रुप है इसमें नाइनटीन पॉइंट फाइव से लेकर ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव है। ये कहाँ तक है, ये फाइव तक, इसकी फ्रिक्वेंसी फाइव है। तो इसको हम, इसका जो ये ब्लॉक है ये फाइव तक लेके जाएंगे। ये आपने स्केल के साथ ये लाइन ड्रा कर लेनी है। इसमें कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, नाइनटीन पॉइंट फाइव से लेकर दूसरा है ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव तक। अब नेक्स्ट ग्रुप क्या है, ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव से लेकर ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है सिक्सटीन। देखिए इधर टेबल पे आ जाए, सिक्सटीन ये है, इसी लाइन को हमने सिक्सटीन तक एक्सटेंड कर लेना है। ये ब्लॉक जो है ना इनकी चौड़ाई बराबर बराबर रखनी है और स्केल के साथ। ये मैंने हाथ से कर रहा हूँ इसलिए कमी कम ज़्यादा हो गया। ये फाइव है इसका और ये सिक्सटीन तक, ये ट्वेंटी फोर से लेकर ट्वेंटी नाइन तक है, ऐसी है ना, ट्वेंटी नाइन तक। यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव तक है ये। अब नेक्स्ट आ रहा है ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से लेकर थर्टी फोर पॉइंट फाइव तक, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है ट्वेल्व, ट्वेल्व यहाँ पे आता है, ये ट्वेल्व है ना, ट्वेल्व तक उसके ब्लॉक को ऊपर लेकर जाएंगे हम।
ये 29 से लेके है 34.5 तक, 34.5 तक, और इसकी 12 फ्रीक्वेंसी है। अब नेक्स्ट आ रहा है 34.5 से लेकर 39.5 तक, इसकी 10 फ्रीक्वेंसी है। तो इसका जो ब्लॉक है ये 10 तक हम ऊपर लेके जाएंगे, ये 10 है, इसके सामने ऐसे करके 39.5, इसकी 10 फ्रीक्वेंसी है। अब नेक्स्ट आ रहा है 39.5 से लेकर 44.5 तक है और इसका 8 फ्रीक्वेंसी है। नेक्स्ट वाले ब्लॉक को 8 तक लेके जाएंगे ऊपर, यानी कि 8 के बराबर तक उसका ब्लॉक ड्रा कर देंगे, या स्ट्रिप कह लें, पट्टी कह लें, जो मर्ज़ी आप कह लें। लेकिन बात यह है कि आप ये लाइन ड्रा सही करें, जो बॉक्सा बनाते हैं ना ये बनाएं सही करके। 8 है ये इसकी फ्रीक्वेंसी। अब नेक्स्ट आ रहा है 44.5 से लेके 49.5, इसका 4 फ्रीक्वेंसी है, 4 है, तो इसका हम 4 तक इसके ब्लॉक को ऊपर लेके जाएंगे। जैसे ये 4 है, स्केल रख के आपने ऐसे सामने करके। और इसमें जो याद रखने वाली बात है कि इनकी चौड़ाई सारों की ना बराबर होनी चाहिए, तकरीबन बराबर हो, थोड़ी बहुत ही कमी बेशी हो तो खैर है, लेकिन कोशिश करें कि बराबर हो। तो इस तरह करके बेटा ये इसका हिस्टोग्राम बन चुका है। तो इस साइड पे ये मैंने वर्कर भी लिख दिया और ये एजेस थी तो एजेस को भी मेंशन कर दिया है। क्वेश्चन नंबर 7 है बेटा, इसको भी represent the following data by a histogram. इसको भी हिस्टोग्राम पे ड्रा करना है। फ्रीक्वेंसी होती हैं ये हमारी वाई एक्सिस पे आ जाएंगी और जो इसकी क्लास इंटरवल है ये एक्स एक्सिस के ऊपर आ जाएंगे। इस तरह इसकी जो फ्रीक्वेंसी है ये मैक्सिमम 16 तक का, तो मैंने फ्रीक्वेंसी जो 16 को 16 तक ये इसका ड्रा कर लिया है। और बाकी इसकी आप देख लेते हैं कि इसका जो क्लास इंटरवल है पहले 0 से लेके 5 तक है, इसकी फ्रीक्वेंसी 5 है, 0 से लेके 5 तक। इसको ना इसके, इसके ऑलरेडी देखें कि इसकी जो इसकी ये वाली वैल्यू और जो नेक्स्ट वाली वैल्यू जो सेम है, इसमें हमें वो क्लास क्वेश्चन की तरह ना क्लास बाउंड्रीज बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑलरेडी इसकी ये वैल्यू सेम है। तो 0 से लेके 5 तक ना इसकी 5 है, 5 तक इसका हमने ये ब्लॉक बना लेना है, ये 5 तक हो गया। अब नेक्स्ट है हमारा 5 से 15 तक है, उसका है 12, 12 किधर है ये, इस 12 के तक हमने नेक्स्ट ब्लॉक बनाना है। ये 0 से 5 तक है, नेक्स्ट वाला जो 5 से है 5 से 15 तक है, ठीक है ना, ये था 12 तक। अब नेक्स्ट आ रहा है 15 से 30 तक है 16, 16 कहाँ हो जाएगा, बिल्कुल फुल जहाँ तक हमने ऐसे ये 15 से 30 तक का है और इसके ऊपर लिखते हैं 16, क्योंकि इसकी फ्रिक्वेंसी 16 है, ये फ्रीक्वेंसी लिखी हुई है। अब नेक्स्ट ग्रुप है 30 से लेके 30 से 40 तक, उसकी 10 है, उसकी फ्रीक्वेंसी 10 है तो उसको 10 तक उसका ब्लॉक बनाएंगे। ये 10 है, इसके सामने तक 30 से 40 तक, यहाँ पे हम 40 लिख देंगे और ये 10। अब इसका नेक्स्ट है 40 से 44 तक 8 है, 8 के इक्वल तक, वो 40 से 44 तक है। तो ये 30 से ये 40 तक इसकी फ्रीक्वेंसी 10 ही है। नेक्स्ट है 40 से 45, मैंने 40 से 44 लिख दिया। ये नेक्स्ट है 40 से 45 और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है ये है 2। इसको ना आप समझा जाए 2 तक, 2 ये है, ये है इसका ये वाला, इसको अंदर शेड कर दिया मैंने, ठीक है ना, ये ऐसे हो गए। शेड करेंगे तो डिफरेंट शेड भी कर सकते हैं ताकि स्टेप एक दूसरे से डिफरेंट रहे। तो ये बेटा इसका हो गया, ये नहीं है इसमें, ठीक है ना, यहाँ पे 2 लिख देते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, represent the data in question number 6 by a frequency polygon. Frequency की पॉलीगॉन बनानी है। पॉलीगॉन क्या होती है और ये किसकी बनानी है, क्वेश्चन नंबर 6 की। क्वेश्चन नंबर 6 का पहले हमने जिस तरह हिस्टोग्राम बनाते हैं ना, वो हिस्टोग्राम बना लेना है, तो फिर हमने इसकी पॉलीगॉन बनानी है। पॉलीगॉन क्या होती है, जिस तरह हमने इससे पहले, अ, ये पेंटागॉन, हेक्सागॉन, इस तरह ऑक्टागॉन सीखे हुए हैं ना, सेम ऐसी ये बंद शक्ल होती हैं जिनकी स्ट्रेट लाइंस होती हैं। तो देखें ये क्वेश्चन नंबर 6 का जो हमने हिस्टोग्राम बनाया था मेरे सामने ही है। तो इसमें जितने भी हमारे ये ब्लॉक्स हैं ना, हर ब्लॉक के सेंटर में आप एक लाइन लगाते लगा लें पहले, यहाँ पे ये, ये हो गया, ठीक है, यहाँ पे तो ये 4 थी वैल्यू इसकी। तो आप देखें कि इसका हमने जब इसका बनाना है, अ, अ, इसका पॉलीगॉन, तो पॉलीगॉन में ये बनाना होता है कि इसके स्टार्ट से हमने पहले इस वाले पॉइंट को, ये पॉइंट हमारे, हमारी जो स्ट्रेट लाइन है ना यहाँ से मिलनी है ऐसे, फिर इन दोनों को हमने स्केल लेके इन दोनों को जहाँ 16 का पॉइंट है और 5 का पॉइंट है, एक स्केल के साथ हमने इनको आपस में ज्वाइन कर देना है। फिर इन पॉइंट को, फिर इसको जो 10 का पॉइंट है इनको एक स्ट्रेट लाइन के साथ ज्वाइन कर देना है, फिर इनको ज्वाइन कर देना है, फिर 8 और 4 के पॉइंट को, फिर इसको यही नहीं छोड़ना, इसी लाइन को नीचे इस ब्लॉक से नेक्स्ट ला के नीचे एक्स एक्सिस के ऊपर भी हमने इसको मिला देना होता है। तो ये जो हमारी नई लाइन बनी है ना, जो ब्लू कलर में नज़र आ रही है आपको, ये बेटा इसकी पॉलीगॉन बन गई है।
इसका आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो गया। तो बेटा क्वेश्चन नंबर नाइन है, इसमें भी ये क्लास इंटरवल दिया हुआ है, ये इसके नंबर ऑफ मेंबर्स दिए हुए हैं, ये फ्रीक्वेंसी है, ये इसके क्लास इंटरवल है। तो इसका हिस्टोग्राम जो है ना वो इसका ड्रा करना है। तो हिस्टोग्राम में ये होता है कि ये जो क्लास इंटरवल दिए होते हैं इसमें हमेशा ये उसकी क्लास बाउंड्रीज होना ज़रूरी है कि इसके बाद वाली वैल्यू और अगली जो नेक्स्ट ग्रुप होता है उसकी पहली वैल्यू आपस में सेम होनी चाहिए। तो इसमें पहले हम इसकी क्लास बाउंड्रीज बना लेते हैं। तब इसमें इसकी जब क्लास बाउंड्रीज होती है तो मैंने बताया था ना कि पहली वैल्यू से पॉइंट फाइव माइनस करना होता है, वन से पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो बाकी पॉइंट फाइव बचता है और बाद वाले में पॉइंट फाइव प्लस करना होता है। इस वाले में से पॉइंट फाइव माइनस और बाद वाले में पॉइंट फाइव प्लस। तो इसी तरह ये आप देखेंगे कि ये दोनों वैल्यू हमेशा सेम होती हैं हिस्टोग्राम में, ये दोनों सेम होनी चाहिए इस रो को, ये वाली। तो ये 150.5, ये भी 150.5 और ये 200.5, क्योंकि बाद वाले में 0.5 प्लस करना होता है। ये 200.5, इसमें से 0.5 माइनस किया ना तो दूसरी तरफ से भी हम देख रहे होते हैं कि ये भी कि जो ये आ रहा होता है वही ये आना होता है। 300.5, ये भी 300.5 और ये 400.5, और इसमें से 0.5 माइनस किया तो ये 400.5 और ये 500.5। तो ये बेटा इनकी क्लास बाउंड्रीज बन चुकी हैं। आइए अब इसको हम उधर ग्राफ के ऊपर शो करते हैं, हिस्टोग्राम बनाते हैं इसका हम। अब इस क्वेश्चन में देखें कि इसमें फ्रिक्वेंसीज काफ़ी ज़्यादा हैं, फ्रिक्वेंसी 120 तक भी आ रही है। तो इसलिए हमने यहाँ पे आप जो जो मार्क जो निशान लगाने हैं ना उसमें ऐसे वन टू वाला हिसाब नहीं रखना, अब हमने इतना बड़ा एक स्केल रख लेना कि जो हमारे पूरे आ जाएं। तो मैंने ये टेन टेन का गैप रखा है। तो अब जो पहली वैल्यू है वो है ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेकर ये वाली ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेकर फिफ्टी पॉइंट फाइव तक, ठीक है। ये कहाँ तक है, इसकी फ्रिक्वेंसी टेन है तो ये टेन तक हो जाएगा, टेन के सामने तक, ठीक है। ये क्या था, ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेकर ये है फिफ्टी पॉइंट फाइव तक, इसकी फ्रिक्वेंसी है टेन। अब नेक्स्ट है फिफ्टी पॉइंट फाइव से लेकर हंड्रेड पॉइंट फाइव तक और उसकी फ्रिक्वेंसी फिफ्टीन, फिफ्टीन इसके दोनों के दरमियान में आ जाएगा यहाँ पे ऐसे करके, ऐसे करके, और ये हंड्रेड पॉइंट फाइव तक, ये है फिफ्टीन। जब आप स्केल रख के ऐसे करके करोगे ना तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये हमने इन दोनों के दरमियान में ये ए, हमने इसका जो ब्लॉक है वहाँ तक बनाना होता है। तो अब नेक्स्ट आ रहा है हंड्रेड पॉइंट फाइव से लेकर वन फिफ्टी पॉइंट फाइव तक है और इसकी है थर्टी, थर्टी ये है इसके सामने, 150.5 तक है और ये 30 है। अब नेक्स्ट आ रहा है 150.5 से लेकर 200 तक है और इसकी फ्रिक्वेंसी है 40। 40 ये 40 के सामने तक ये ब्लॉक नेक्स्ट वाला बनाएंगे हम, तो ये हो जाएगा 200.55, ये 40 हो गया। अब नेक्स्ट हो गया कि इसमें आ रहा है कि 200.5 से लेकर 300.5 तक है और उसका जो उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो है 120। तो अब हमने इसका 120 कहाँ पे है, ये 120 इधर है, इसके सामने तक हमने ऐसे करके ये, ये ऐसे करके इसका ब्लॉक बना लेंगे। 200 से लेकर 300.5 तक है इनका, तो ये है 120 इसकी फ्रीक्वेंसी है। या आपने स्केल के साथ ऐसे ना इसकी लाइनें सीधी ड्रा कर देनी है। तो इसके बाद 300.5 से लेकर 400.5 तक है, उसके फ्रीक्वेंसी है 100, 100, 100 के सामने ये 100 है, इसके सामने ऐसे करके इसका ब्लॉक बन जाएगा और ये 400.5 हो जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है बेटा कि ये 400.5 से लेकर 500.5 तक और इसके 85, 85 कहाँ हो जाएगा, 80 और 90 और 80 के दरमियान में ऐसे करके ये इसका हो जाएगा 400.5 से लेके 500.5 तक है ये, इसकी होगी 85 है और ये है 100। तो ये बेटा इसका जो है हिस्टोग्राम बन चुका है। आपको उम्मीद है कि इसकी समझ आ गई होगी, इतना मुश्किल नहीं है। बस इसमें बस पहली वैल्यू और नेक्स्ट वाली ये आपस में जो सेंटर वाली लाइन है ये कॉमन होती है, तो इस तरह इनकी जो वैल्यूज़ भी हैं अगर ये कॉमन ना हो तो हमने इस तरह कॉमन कर लेना होता है। इस जो, जो, जो कॉमन करने को जो पॉइंट फाइव पहले वाले में माइनस करना होता है, बाद में प्लस करना होता है ना, इसको कहते हैं क्लास बाउंड्रीज। ये भी साथ साथ मैं तो आपको रिवाइज करा रहा हूँ ताकि आपके जहन में बैठी रहे बात। तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में ये एक फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन दी हुई है। पॉलीगॉन ये होती है कि वो उन डॉट्स को आपस में जो मिलाती है ना, इस ऐसी वाली शेप अगर बन जाए तो इसको पॉलीगॉन बोलते हैं। तो ये पॉलीगॉन दी हुई है, तो इसके बारे में कुछ क्वेश्चन पूछे हुए हैं तो वो हमने बताने हैं। अब इसका बेटा फर्स्ट पार्ट है what is the total number of states, जो स्टेट्स की टोटल नंबर्स हैं, टोटल तादाद है, वो बतानी है। तो अब देखें ये इस तरफ जो है ना नंबर ऑफ स्टेट्स है, तो इसमें जो पहला नंबर है ये एट है, एट आ गया, फिर ये नाइन है, फिर थर्टीन है, फिर ये टेन है, और फिर ये फाइव है, फिर टू है, फिर वन है। तो इन सारे स्टेट्स की तादाद को लिख के इनको प्लस करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी एट। बुक के ऊपर इसका आंसर शायद वन फोर या फोर्टीन लिखा हुआ है, लेकिन ये स्टेट्स की जो तादाद है ये फोर्टी एट है।
अब इसका जो सेकंड पार्ट है, what is the number of state which have the lowest per capita income, जिनकी उन, उन स्टेट्स की तादाद बतानी है, नंबर ऑफ स्टेट्स है ना, नंबर ऑफ स्टेट्स की बतानी है which have the lowest per capita income, जिनकी इनकम कम है। तो इसमें देखें कि ये जो तीन हैं, एक ये फाइव वाली और ये टू वाली और ये वन वाली। फाइव प्लस थ्री क्या हो जाएगा, ये फाइव प्लस टू, ये टू का है, five plus two seven, seven plus one eight, तो इसका एट हो जाएगा। एक कि जिनकी लो इनकम है वो एट स्टेट्स हैं। इस तरह करके हम लिख लेंगे एट स्टेट्स। तो बाकी इसके साथ जो आंसर है वो जो कंप्लीट क्वेश्चन के ऊपर ही होता है, जो लिखा हुआ है number of states, number of low income states, तो वो साथ आप लिख ले तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, एंड पे ये आंसर आ जाएगा। तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the number of states having the highest per capita income. तो इसमें जो हाईएस्ट जिसकी इनकम है ना, उन स्टेट्स की तादाद बतानी है। तो अब इसमें हम देखते हैं कि जो सबसे ज़्यादा जिसकी फ्रीक्वेंसी है वो थर्टीन, ठीक है, तो ये फ्रीक्वेंसी इसकी थर्टीन है, लेकिन उसने इस क्वेश्चन में पूछा है कि जिसकी सबसे ज़्यादा इनकम है, अ, तो सबसे ज़्यादा इनकम जो है वो कौन सी स्टेट की है। ये देखें ये डॉलर थाउजेंड में है, ये twenty four thousand dollar, twenty two thousand dollar, ये तो वैसे हिस्टो इसको पॉलीगॉन का जो ग्राफ है ये नीचे लेके आए ना, तो ये वाली है। इस तरफ को जो यानी इस तरफ को जि-, जितना आगे जाते जाएगा ना उतनी इसकी इनकम बढ़ती जाती है थाउजेंड में। तो ये वन स्टेट है, वन, वन स्टेट है जिसकी जो इनकम है ना वो सबसे ज़्यादा है। तो इस तरह हमने देख लिया कि जैसे जैसे हम आगे को चलते जाएंगे ना वैसे वैसे उसकी इनकम बढ़ती जाती है, जैसे जैसे हम इधर आएंगे वैसे वैसे उनकी इनकम कम होती जाती है। तो इसमें इसी तरह जो लोएस्ट थी, जो लोएस्ट इनकम थी उ-, उसके सामने देखें कि लोएस्ट का ये पहला डॉट है ना, इसके सामने एट है, तो एट स्टेट्स हैं जिनकी लोएस्ट, अ, अ, इनकम है। तो जैसे जैसे हम आगे को चलते जाएंगे तो वैसे वैसे ये ग्राफ को नहीं देखना, ये तो उनकी स्टेट्स की तादाद है ना, लोएस्ट और हाईएस्ट का चक्कर ऐसे है। तो जो सबसे आगे को जाता है ये हाईएस्ट है, हाईएस्ट जो है ना वो वन है, जो आखिरी डॉट ये है ना, तो, तो, तो इसमें वन स्टेट है जिसकी हाईएस्ट इनकम है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what percent of states have the per capita income of fourteen thousand dollar and sixteen thousand dollar. आप देखिए कि फोर्टीन थाउजेंड डॉलर और सिक्सटीन थाउजेंड डॉलर्स ये कितनी स्टेट्स का है, तो इसको मैं उधर ग्राफ पे लेके जाता हूँ, फिर आपको इसके बारे में ब्रीफ करता हूँ। तो अब इसमें जो फोर्टीन थाउजेंड वाली स्टेट्स हैं, ये फोर्टीन है ना, फोर्टीन थाउजेंड की, इसके सामने स्टेट्स कितनी है, थर्टीन। तो इसका परसेंटेज निकालेंगे, इसके सामने ये पर्स, ये, ये फोर, ये, ये थाउजेंड है और ये स्टेट्स की तादाद है, तो उन्होंने स्टेट्स की तादाद की परसेंटेज पूछी है। तो ये थर्टीन ओवर टोटल स्टेट्स कितनी है, forty eight multiply by one hundred, इनको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो सिंप्लीफाई किया तो 27.08% इसका आंसर आ जाएगा। दूसरा था 16,000 वाली स्टेट कितनी है, यह 10, इसका आ जाएगा 10 ओवर डिवाइड बाय हमेशा टोटल स्टेट्स ही होता है क्योंकि स्टेट्स का है ना ये भी, तो ये इसको divide by total states multiply by 100, इनको भी हम सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो आपने बेटा इसको 2 के टेबल से या 4 के टेबल से इस तरह आप इसको कैंसिल करते जाएंगे तो पेंट पे जाकर इसको जब डिवाइड करेंगे ना तो 20.83% आ जाएगा। 16 जो थाउजेंड वालों की परसेंटेज ये है और 14,000 वालों की परसेंटेज ये वाली है। नेक्स्ट पार्ट है, इसमें कह रहे हैं कि what is the how many states have the as per capita income of 18,000 and above. 18,000 ये 18,000 एंड अबव, 18,000 से लेकर इससे अबव वालों की स्टेट्स की तादाद बतानी है। तो 18 में ये आ जाएगा, पहला आ जाएगा 5 और ये स्टेट्स की तादाद टू है, टू है और ये वाली जो है इसकी 1 है। 5 प्लस 2 प्लस 1 ये हो जाएगा 5 और 2 7 और 1 8। 8 स्टेट्स हैं जिनकी इनकम 18,000 एंड अबव है, 8, ठीक है ना। 5 प्लस 2 प्लस 1 इक्वल टू 8, ऐसे करके आपने इसका आंसर लिख देना है। साथ वही क्वेश्चन वाली स्टेटमेंट आपने साथ लिख देनी होती है कि number of state which have 18,000 and above income equal to 8। अच्छा, नेक्स्ट वो पूछ रहा है कि 18,000 वाले और 20,000 वाले, उसने पहले वैल्यू क्या लिखी है, what is the ratio of the number of states whose per capita income is between 18,000 and 20,000, उनकी रेशो पूछी है उसने। तो अब इसमें देखो पहले क्वेश्चन में उसने पहले 18,000 का पूछा है, तो 18,000 वाले क्या है ये, इसकी वैल्यू क्या है, इसके जो स्टेट हैं नंबर ऑफ स्टेट 5 हैं और 20 वाले की 2 हैं, तो इसकी रेशो आ जाएगी 5 रेशो 2। अब ये क्योंकि मज़ीद सेम टेबल से डिवाइड नहीं हो रहे तो यही इसका आंसर हो जाएगा 5 रेशो 2। अब इसमें नेक्स्ट है कि इसका जो ये जो टेबल दिया हुआ है, पॉलीगॉन दिया हुआ है, इसको जो फ्रीक्वेंसी टेबल पे शो करना है। अब इसमें देखें इस साइड पे 1000 है, ऊपर को जो आ रहे हैं ना ये स्टेट्स हैं, ऐसे ही है ना। अब देखें ये क्या है, ये 10,000, ये 10,000 क्या हो जाएगा उसकी इनकम है, और कितनी स्टेट की है, 8 की। यहाँ पे स्टेट्स 8 हो जाएंगी और इनकी इनकम हो जाएगी 10 जो 1000, यहाँ पे 10 ही लिखा हुआ तो हम 10 ही लिख देंगे। अब नेक्स्ट 12 है, ये जो आ रहा है ना ये रुपीज़ है, ये वाले इस में आने हैं, जो एक्स एक्सिस पे आएंगे इधर आएंगे और जो वाई एक्सिस पे आएंगे इधर आएंगे स्टेट्स। अब नेक्स्ट स्टेट्स है 9, जो 9 स्टेट्स हैं तो ये देखें कि ये 9 स्टेट्स हैं 12, ये जो 9 स्टेट्स हैं ये 12,000 पे कर रही हैं, इनकम कर रही हैं। अब नेक्स्ट आ रहा है 13,000, थर्टीन नहीं 13 स्टेट्स हैं, थर्टीन स्टेट्स फोर्टीन थाउजेंड अर्न कर रही हैं। अब नेक्स्ट जो है ये टेन स्टेट्स हैं, टेन स्टेट्स अर्न कर रही हैं सिक्सटीन थाउजेंड। अब इसी तरह जो आ रहा है कि टेन के बाद आ गया सिक्स एटीन, एटीन जो थाउजेंड ये अर्न कर रही हैं कितनी स्टेट्स, फाइव स्टेट्स। इस तरह जो ट्वेंटी थाउजेंड अर्न कर रही हैं ये है टू स्टेट्स। अब इस तरह twenty two, twenty two thousand earn करनी है वन स्टेट। ये इनका फ्रीक्वेंसी टेबल बन चुका है। इसमें जो बेटा सीक्वेंस वाइज होता है ना, ये, ये एक समझे कि इसका हो गया, ये इसका एक्स भी हो जाता, इसको एक्स भी कह लेते हैं, ये एक्स है, और ये जो डिफरेंट होता है ना ये फ्रीक्वेंसी होती है। तो इसको, इसको इस तरफ लिखना, ये इसको इस तरफ भी हम लिख सकते हैं। तो अलबत्ता ये फ्रीक्वेंसी टेबल बन चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।